Welcome back दोस्तों, मैं आप लोगों को अपने Technical Master चैनल के अंदर वेलकम बैक कहता हूं। दोस्तों आज सब आप लोगों को पता है कि बहुत सारे लोगों को अपनी पोस्ट इंडेक्स करने में गूगल के ऊपर बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। खासकर blogger के ऊपर ये बहुत बड़ा इशू चल रहा है लोगों को कि वो उनकी पोस्टें जो हैं वो गूगल में इंडेक्स नहीं हो रही। तो आज इस वीडियो में, शॉर्ट से वीडियो में दोस्तों आज लोग आप लोगों को मैं ऐसे दो बेस्ट टिप्स बताऊंगा, टू बेस्ट टिप्स आपको बताऊंगा कि how to index blog post in Google search console या इन गूगल वेरी क्विकली। तो इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे Technical Master चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों ये दोस्त दो टिप बहुत ही इजी हैं और बहुत ही एप्लीकेबल भी हैं और बहुत ही ज़बरदस्त काम करती हैं अगर हम इन दो ट्रिक्स को फॉलो करते हैं। दोस्तों सबसे पहले पहले अगर आप लोगों को पोस्ट इंडेक्स करवानी है ना अपनी, तो आपने अपनी वेबसाइट का स्ट्रक्चर कुछ चेंज करना होगा। अब स्ट्रक्चर किस तरह दोस्तों, सबसे पहले पहले आप ये कोशिश करें कि आप अपनी वेबसाइट के ऊपर जो आपका जो वेबसाइट का होम पेज है, होम पेज को सबसे पहले पहले सिलो स्ट्रक्चर बनाएं। यानी अपनी वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर है वो सीलो स्ट्रक्चर पे ऊपर बनाएं। सीलो स्ट्रक्चर दोस्तों क्या होता है? दोस्तों सीलो स्ट्रक्चर उस स्ट्रक्चर को कहा जाता है वेबसाइट का, जो मैंने अपने एक पिछले वीडियो में भी आपको सीलो स्ट्रक्चर का मेथड बताया कि सीलो स्ट्रक्चर कैसे बनाया जाता है या क्या होता है, और उसका मैं आप लोगों को लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में कि आपको आइडिया हो जाएगा सीलो स्ट्रक्चर किस तरह काम करता है। आपने सबसे पहले सीलो स्ट्रक्चर बनाना है। अब इस वीडियो में मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता, ये नहीं बताऊंगा कि सीलो स्ट्रक्चर क्या होता है। अगर आप लोगों को एक और डिटेल वीडियो चाहिए कि सीलो स्ट्रक्चर क्या होता है तो फिर मैं वो वीडियो भी बना दूंगा, लेकिन ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ, मैं डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूंगा, आप देख लेना सीलो स्ट्रक्चर वाला। तो यहाँ पे मैं सिर्फ दो मेथड आपको बताऊंगा। एक तो आपने अपनी वेबसाइट का जो होम पेज है, होम पेज को आप क्या करें, सीलो स्ट्रक्चर के ऊपर बना दें, नंबर वन पॉइंट। और दूसरा पॉइंट दोस्तों आपने क्या करना है कि आपकी जब एक पोस्ट हो, आप अपनी पोस्टों को गूगल एनालिटिक्स के अंदर और Google Search Console के अंदर अपनी पोस्टों को देखें, अपनी वेबसाइट को, कि जिस वेबसाइट पे आपकी अगर थोड़ी सी भी ट्रैफिक आ रही हो, यानी मान लीजिए कि अगर कोई एक वेबसाइट, एक आपका जो पोस्ट है उस पोस्ट के ऊपर पाँच से दस विजिटर्स पर डे आपके विजिट कर रहे हैं उस पोस्ट को, तो आपने क्या करना है, उस पोस्ट के अंदर इंटरनल लिंकिंग करनी है। यानी आपने उस पोस्ट को इंटर्न इंटरनल लिंक कर देना है कि मान लीजिए कि ये अभी आपकी एक पोस्ट है जो आपके सामने आपको नज़र आ रही है, और इस पोस्ट को मैं न्यू ओपन करता हूँ न्यू टैब में, और ये पोस्ट आपने फर्स्ट करे ओपन कर ली। अब ये Covid nineteen latest news around the world circulating daily. अब मान लीजिए ये आपकी एक पोस्ट है जिसके ऊपर डेली आपको पाँच से दस विजिटर्स आपको आ रहे हैं इस पोस्ट के ऊपर, या एक से दो, वो ऑर्गेनिकली google के ऊपर। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि google की नज़र में ये पोस्ट आपकी बार बार है, क्योंकि इसकी वजह है इसके ऊपर ऑर्गेनिक ट्रैफिक आ रही है थोड़ी बारी, तो google का जो क्रोलर होता है वो बार बार इस पोस्ट को क्या करता है, विजिट करता है आपकी। और मान लीजिए कि आपकी ये दूसरी पोस्ट है ये वाली, और इस पोस्ट के ऊपर आपकी ट्रैफिक नहीं आ रही और ये इंडेक्स्ड भी नहीं है, ट्रैफिक भी नहीं आ रही, इंडेक्स भी नहीं है, तो अब इसके ऊपर ना तो आपकी ट्रैफिक आ रही है ना ये पोस्ट इंडेक्स है google के अंदर। जाहिर बात है जब ट्रैफिक नहीं आ रही इसका मतलब है इंडेक्स ही नहीं है google के अंदर। तो आपने क्या करना है, इस पोस्ट की लिंक उठाना है। फर्ज करें ये आपकी पोस्ट का लिंक है, आपने इस पोस्ट का लिंक उठा के अपने इस पोस्ट के अंदर आपने जाना है जिस पोस्ट के ऊपर आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक मिल रही है, और उसके अंदर आपने अपने इसी कीवर्ड के अंदर रिप्लेस करके कोई कहाँ पे भी सूटेबल हो जहाँ पे आपने इंटरलिंक कर देना है, यानी इस पोस्ट को इंटरलिंक करना है उस पोस्ट के साथ जिस पोस्ट के ऊपर ट्रैफिक भी नहीं आ रही और वो इंडेक्स भी नहीं है। तो मेरे कहने का शॉर्टकट तरीका ये है आपको समझाने के लिए कि जो पोस्ट आपकी इंडेक्स नहीं है उन पोस्ट को आप क्या करें, इंटरलिंक कर दें उन पोस्ट के साथ जिस पोस्ट के ऊपर ऑलरेडी आपको ट्रैफिक भी आ रही है, ऑलरेडी वो इंडेक्स्ड भी है। तो इस तरीके से होगा क्या, जब आपकी ये पोस्ट इंडेक्स है इसके ऊपर तो बार बार ऑर्गेनिक ट्रैफिक भी आ रही है, तो google का क्रॉलर बार बार इस पोस्ट को विजिट करेगा आपका जिसके ऊपर ऑलरेडी ट्रैफिक भी आ रही है और ऑलरेडी इंडेक्स भी है। तो जब इस पोस्ट को इंडेक्स आपका google का जो क्रॉलर है जब विजिट करेगा तो उसको आपको इस पोस्ट का लिंक उसको आपकी इस पोस्ट के अंदर मिलेगा, और इसलिए वो जब इस पोस्ट के अंदर देखेगा कि एक नया लिंक भी ऐड है, जब क्योंकि ऑलरेडी वो विजिट कर रहा है आपकी इस पोस्ट को, क्योंकि इस पर ऑर्गेनिक ट्रैफिक आ रही है, तो आपकी इस पोस्ट को भी वो ऑटोमेटिकली क्या कर देगा, विजिट कर देगा और इंडेक्स कर देगा Search Console के अंदर। तो इस तरीके से आपकी पोस्ट इंडेक्स होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। बाकी दोस्तों ये मैंने बहुत ही रिसर्च किया है और बहुत ही डिटेल में मैंने देखा है। इसके अलावा blogger पे और कोई मेथड काम नहीं करता। आपने blogger के ऊपर अगर सही मायने में अगर काम करना है तो आपने क्या करना है, सबसे पहले पूरे अगर वर्डप्रेस का अगर इशू है तो उसमें भी आप ऐसे कर सकते हैं कि सबसे पहला पॉइंट ये है कि आप सीलो स्ट्रक्चर बनाएं नंबर वन, और नंबर टू आप क्या करें, अपनी उस पोस्ट को जिस पोस्ट के ऊपर ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं है उसको उस पोस्ट के साथ जिस पोस्ट के ऊपर ऑर्गेनिक ट्रैफिक आ रही है उसके साथ इंटरलिंक कर दें। तो ये दो मेथड दो दोस्तों बहुत ही बेस्ट काम करते हैं अगर आप लोगों को ऑर्गेनिक ट्रैफिक चाहिए या आप लोगों को अपनी पोस्ट इंडेक्स करवानी है Google Search Console के अंदर क्विकली। आई होप दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को पसंद आया काइंडली मेरा Technical Master चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और बेल का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलेगा। थैंक यू फॉर इट दोस्तों।